जी हाँ, हेलो नमस्कार, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपके ही अपने हरियाणा मौसम समाचार के इस वीडियो में। जी हाँ, आप जानेंगे अपने शहर, अपने गांव, अपने कस्बे की मौसम की ताज़ा रिपोर्ट। जी अगर आप हरियाणा के किसी भी ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर जरूर करें। अगर आप हरियाणा जिले की मौसम की ताज़ा रिपोर्ट पाना चाहते हैं तो प्लीज़ TR NEWS को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी हाँ, चलिए शुरू करते हैं। आज कैसा रहेगा मौसम? हरियाणा में आज भी हल्की से मध्यम बारिश और छितरवा बारिश की गतिविधियों की प्रबल संभावना है, क्योंकि बारिश वाले बादलों का निर्माण जारी है। 24 जनवरी को इस मौसम प्रणाली का प्रभाव हरियाणा व दिल्ली एनसीआर से हटना शुरू हो जाएगा। जी हाँ, हरियाणा में शुक्रवार की रात से सभी जिलों में रुक रुक कर बारिश हो रही है। बारिश का ये दौर आज भी जारी रहेगा। ये बारिश सभी फसलों के लिए संजीवनी साबित हो रही है। वहीं शीतकालीन बारिश होने से तापमान में लगातार गिरावट आ रही है और इसके शरदकालीन फसलें जैसे गेहूं, गन्ना, हरे पत्तेदार सब्जियां, तिलहन, दलहन फसलों को तेजी से विकास होगा। फसल फसल निरोगी होगी और उत्पादन वाला व अधिक होगा। बता दें कि उत्तरी पर्वतीय क्षेत्रों पर भारी मात्रा में हिमपात और उत्तरी मैदानी राज्यों में विशेषकर हरियाणा व दिल्ली एनसीआर में 22 जनवरी की सुबह से भारी बरसात हुई है। अब तक कुछ स्थानों पर 23 जनवरी को शाम तक हल्की बारिश और छितरवा बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। समूचे उत्तर भारत में बारिश होने से अभी कुछ दिन और फिजा में ठंडक घुली रहेगी। ऐसे में पूरा जनवरी का महीना भीषण ठंड का बना हुआ है। ये बारिश गेहूं और जौ के लिए काफी फायदेमंद बताई जा रही है। ऐसे में गेहूं और जौ उत्पादक किसानों के चेहरे खिले हैं। हालांकि जिन ग्रामीण क्षेत्रों में जमकर बारिश हुई है वहां सरसों की फसल को नुकसान की आशंका है। रविवार की भी हल्की बारिश से मध्यम बारिश और छितरवा बारिश की गतिविधियों का प्रबल संभावना है, क्योंकि बारिश वाले बादलों का निर्माण जारी है। 24 जनवरी को इस मौसम प्रणाली का प्रभाव हरियाणा, दिल्ली एनसीआर से हटना शुरू हो जाएगा। बारिश से फसल का उत्पादन गुणवत्ता वाला होगा। वहीं खास बात यह रहेगी कि इस बारिश से फसल का उत्पादन गुणवत्ता वाला होगा। इससे जहां खाद्यान्न भंडार लबरेज होंगे, वहीं किसानों की आय बढ़ेगी। खेत मजदूर की आर्थिक हालत भी बेहतर होगी। जनवरी के पहले पखवाड़े में चल रही बारिश से बागवानी फसलों जैसे आम व अमरूद समेत अन्य फलदार वृक्षों का विकास होगा और आम की फसल में मोल फूटेगा। यदि बारिश दो चार और दिन चल गई तो आम की फसल का रिकॉर्ड उत्पादन की संभावना है। वहीं जबकि अमरूद की फसल भी अच्छी होगी। बारिश होने के तापमान में गिरावट आई है, इसका अधिक लाभ शरदकालीन फसलों को होगा। जी हाँ, ये थी हरियाणा जुड़ी मौसम की ताज़ा अपडेट। मिलते हैं आप सभी को अगले वीडियो में, तब तक TR NEWS के साथ बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी हाँ, जय हिंद, जय भारत।